नमस्कार, मैं डॉक्टर सुरेज, असिस्टेंट प्रोफेसर ए बीएस्टी हमारा जो टोपिक चल रहा था वो बीकॉम फेस्टियर में, बिजनस इस्टेटिक्स में इस्टेटिकल एवरेज का टोपिक है इस्टेटिकल एवरेज में हम मीन कल्कुलेट कर रहे हैं मीन कल्कुलेशन के उपर हम दो वीडियो जारी कर चुके हैं आप लोगों को समझ में आचुका होगा कि मीन किस प्रगार कल्कुलेट करते हैं अब हमारे पास कुछ डेटा दिये हुए हैं उन डेटाओं के अकॉर्डिंग हम अर्थमेटिक मीन कल्कुलेट करेंगे जब हमारे पास यहां पर एज गृप दे रखा है चातर ध्यान दे एज गृप असेंडिंग और डिशेंडिंग ओर्डर में हो क्यूशन में कोई फ्रक नहीं पड़ेगा आप उसी ओर्डर में क्यूशन को सोल कर सकते हैं एज इन इयर उसके कोडिंग हमारे पास कंडियेट दे रखे हैं यानि फ्रिकेंसी दे रखी है एज इन इयर हमारे पास इस प्रकार है 78 से 87, 68 से 77, 58 से 67, 48 से 57, 38 से 47, 28 से 37, 18 से 27 यहाँ पर ध्यान दे असेंडिंग या डिसेंडिंग ओर्डर का कोई फरक नहीं पड़ेगा इसी अकॉर्डिंग हमारे पास कंडियेट दे रखे हैं यानि फ्रिकेंसी दे रखी है वो इस प्रकार है 4, 6, 20, 56, 40, 42 और 32 फ्रिकेंसी का जो टोटल होता है वो हमारे लिए अन होता है यानि नंबर होता है यहाँ पर फ्रिकेंसी का टोटल है 200 इसी अकॉर्डिंग हमारे पास एज ग्रूप दे रखा है एज ग्रूप का हम मिड वेलू कल्कुलेट करोगे मिड बेलू चिस प्रकार कल्कुलेट करते हैं मैं पहले भी बता चुका हूँ यहाँ पर देखें मिड बेलू 78 पलस में 87 डिवाइड वाइड वाइड टू इस प्रकार जो हम कल्कुलेशन करेंगे वो हमारे पास आंसर आएगा 82.50 इसी अकॉर्डिंग 68 पलस में 77 डिवाइड वाइड वाइड टू हम अधर आएगा इसका 72.50 इसी अकॉर्डिंग हम कल्कुलेट करते हुए चले जाते हैं 62.50, 52.50, 42.50, 32.50, 22.50 अब देखें यह हम X कल्कुलेट कर चुके हैं X में से हम अजूम मीन मानेंगे अजूम मीन आप कुछ भी मान सकते हो अपनी 24 से नंबरों दिये हो, डाटा में से मान सकते हो या इस से बहार मान सकते हो यहाँ पर देखें हम अजूम मीन हम बहार से मानते हैं हमने अजूम मीन मान लिया 50.50 अब हमारे पास क्यों सनी इस प्रकार है X माइनस में A is equal to DX यानि 82.50 माइनस में 50.50 is equal to 30 Next, 72.50 माइनस में 50.50 is equal to 20 62.50 माइनस में 50.50 is equal to 10 52.50 माइनस में 50.50 is equal to 2 42.50 माइनस में 50.50 is equal to minus ke 8 32.50 माइनस के 50.50 is equal to minus ke 18 22.50 माइनस 50.50 is equal to minus 28 यह हमारे पास DX आगया अब हमारे पास पहले से given है अब हमें calculation करना है FDX FDX calculate करने के लिए किस प्रगार calculate करोगे यानि DX और F का हम multiply कर देंगे F हमारे पास यहाँ पर 4 है 4 into 30 is equal to 120 6 into 20 is equal to 120 20 is equal to 10 20 into 10 is equal to 200 56 into 2 is equal to 112 40 into 40 into minus 8 is equal to minus 3 20 42 into minus 18 is equal to minus 7 56 32 into minus 28 is equal to minus 8 96 इसका सभी का total करेंगी वो हमारे पास आएगा Sigma FDX Sigma FDX हम इस परकार calculate करेंगे minus minus add कर दीजिए plus plus add कर दीजिए जो difference है वो इस परकार है minus 1 for 20 यानि 1420 अब हमें mean calculate करना है mean यानि x बार x बार का हमारे पास method है a पलस में Sigma FDX upon n x बार is equal to a हमारे पास 50.50 पलस में sigma FDX minus के 1420 upon 200 आगे देखिए x बार is equal to 50 minus 50 minus 7.1 is equal to हमारे पास आगया x बार पलस के 43.4 अर्थात mean हमारे पास में है 43 यह हमारे पास एक practical question था इसी according हम आगे question करेंगे यहाँ पर धान दीजिए इस question में मैन बताने वाली बात यह थी ascending या descending order से कोई फरक नहीं पड़ेगा अगर हमारे पास question के जो mid value calculate करते हैं वो point ओ में आती है तब भी हमें question में कोई फरक नहीं पड़ेगा आप अपने question को थोड़ा solve करने के लिए arithmetic sorry assume मीन इस परकार मानिए ताकि point खतम हो जाए आगे देखिए next question इस question में देखिए calculate of arithmetic arithmetic average from the flowing data यहाँ पर हमारे पास central size दे रखी है central size यानि mid value mid value कितनी दे रखी है 5, 5, 15 25, 35, 45 इसके according हम group देखेंगे तो group का calculate करोगे तो देखें group calculate करने के लिए हमारे पास 5 है तो इसमें 5 में से 5 less कर दीजिए और 5 add कर दीजिए हमारे पास lower limit और upper limit आ जाएगी तो lower limit और upper limit हमारे पास कितना हुआ 0 से 10, 10 से 20 20 से 30, 30 से 40 40 से 50 अब हमारे पास इसी according frequency दे रखी है यानि F दे रखा है F इस प्रकार है 5, 10, 14 21, 20 F का जो total होता है वो हमारे पास N होता है N is equal to 70 अब इसमें से हम इसमें से हम A मानेंगे A यानि अजूमीन अजूमीन हमने यहाँ पर देखे अजूमीन यहाँ आप कुछ भी मान सकते हो यहाँ पर हमने अजूमीन हम X में से जो दिया हो है उसमें से कुछ भी मान सकते हो हमने अजूमीन नमाल लिया 25 तो X माइनस में A is equal to DX X हमारे पास कितना है 5 5 माइनस में 25 is equal to minus के 20 15 माइनस के 25 is equal to minus के 10 15 माइनस 50 is equal to 0 35 माइनस 25 is equal to 10 45 माइनस 25 is equal to 20 अब यह हमारे पास DX आ गया अब इस कुछन में हम थोड़ा A मान कर कुछन को sorry I मान कर कुछन को सोल करते हैं यानि यहां पर इसमें जो mean calculation करते हैं उसमें एक थोड़ा सा एक method और आगे से लेते हैं I हमारे पास जो difference होता है गुरूफ का जो difference वो होता है I is equal to 10 तो DX upon I is equal to D dash X यानि हमारे पास DX है उसमें 10 का डिवाइड कर जीजे minus 20 divided by 10 is equal to minus 2 minus 10 divided by 10 is equal to minus 1 0 में से हम डिवाइड करेंगे 10 divided by 10 is equal to 1 20 divided by 10 is equal to 2 अब हमारे पास FD dash X आ गया FD dash X को हम F से multiply कर देंगे यानि 2 multiply 5 10 1 multiply 10 is equal to 10 0 multiply 14 is equal to 0 1 multiply 21 is equal to 21 2 multiply 20 is equal to 40 अब हमारे पास Sigma FD dash X आ गया 41 X बार हमारे पास X बार का याहां पर जो मैथड है यानि मीन का जो मैथड है वो इस प्रकार है A plus में Sigma FD dash X upon N into I X बार is equal to 25 प्लस में 41 upon 70 into 10 इसको हम सोल कीजिए वो इस प्रकार है X बार is equal to 25 प्लस में 41 multiplied 10 एनि 4 10 divided by 70 X बार is equal to 25 प्लस में 5.86 X बार is equal to 30.86 X बार का हमारे पास जो अंसर आ है वो 30.86 यहां पर हमने मीन कल्कुलेट्स कर चुके हैं अगर क्यूशन में इस क्यूशन की मेहन बात यह थी अगर क्यूशन में सेंट्रल साइज दे रखा है तो हम किस प्रकार क्यूशन सोल करेंगे स्ट्रेंट ध्यान दे सेंट्रल साइज मिडवेलू होता है और मिडवेलू यानि X होता है इससे हम ग्रूप कल्कुलेट कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग हमारे पास क्यूशन आगे continue है अगर क्यूशन में हम I मानकर यहां पर हमारे पास X बार कल्कुलेट किया हो है 11.9 गुरूप इस प्रकार है एज इन इयर 1 to 5, 6 to 10, 11 to 15, 16 to 20, 21 to 25 इसका हम सबसे पहले मिडवेलू कल्कुलेट करोगे मिडवेलू यानि 1 पलस में 5 डिवाइड बाइ 2 तो यह इस प्रकार है 3, 8, 13, 18, 23 इसी according हमारे पास frequency है frequency इस प्रकार है 3, 17 यहां पर missing frequency है इसको हमने B मान लिया missing frequency को हमने B मान लिया आगे 8 और 2 N हमारे पास N is equal to 30 पलस में B अब यहां पर कुछन उसी प्रकार है सबसे पहले हम A मानेंगे A यानि arithmetic मिन A हमने 30 मान लिया तो अब यहां दे पर देखिए 30 की सामने जो missing frequency है वो frequency missing है तो इसलिए हम 30 मानते हैं ताकि हमें कुछन करने में थोड़ी आसानी रहे आप sprint ध्यान दे जहां पर missing frequency होगी उसके सामने का ही हमारे पास A मानिए A, as you mean as you mean 13 X minus में A is equal to DX है यह हम solve करेंगे तो इस प्रकार आएगा minus 10 minus 5 0 plus 5 plus 10 अब हमारे पास A मानिए A हमारे पास DX जो है DX divided by I is equal to D dash X I हमने जो group का difference है वो मानिए group का difference 5 है तो 5 हमारे पास क्या होगा I यह हम solve करेंगे यानि DX divided by I तो हमारे पास इस प्रकार आएगा 1, 0, 1 और 2 अब हमारे पास F D dash X इस प्रकार है यानि D dash X को हम F से मल्टिप्लाई कर देंगे F से इस प्रकार है 2 multiply 3 is equal to minus 6, 1 into 70 is equal to minus 70 0 multiply B is equal to 0 1 multiply 8 is equal to 8 2 multiply 2 is equal to 4 अब यह हमारे पास आ गया F D dash X F D dash X हमारे पास आ गया minus के 11 अब हमारे पास जो मैध्लाई वो इस प्रकार है X bar is equal to A plus में sigma F D dash X upon N into I X bar हमारे पास दिया हो है X bar हमारे पास दिया हो है 11.9 is equal to 13 plus में minus के 11 upon N हमारे पास 30 plus में B I हमारे पास 5 5 है is equal to into 5 इसी according हमारे पास देखिए किस्वन को minus हमारे पास इसी according किस्वन को देखिए 11.9 is equal to 13 plus में minus के 55 divided by 30 plus में B यह इस प्रकार हो गया इसको हमारे पास इस परकार आंसर आजाता है यानि हमारे पास इसको less करते हैं यहाँ पर देखिए 11.9 minus में 13 इस सेड में आजाएगा plus divided by के इस सेड में आजाएगा यहाँ पर यह minus को हो जाएगा minus 13 is equal to minus 55 divided by 30 plus में B यह इस प्रकार हो गया इसको हम cross multiply करेंगे cross multiply करने के बाद में आप लोगों ने 12 में सीखा होगा cross multiply करेंगे उसके बाद में हमारे पास equation इस प्रकार के आजाएगी इस equation को हम solve करेंगे तो हमारे पास B आजाएगा B is equal to 20 यानि missing frequency है हमारे पास 20 है तो student ध्यान दे इस question को solve कीजिए अगर नहीं समझ में आए तो मेरे whatsapp number पे या मुझे call कर सकते हो Thank you